हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं फेसबुक वीडियो शॉर्ट में ओपन हो जाती है तो क्या करें। जैसे आप फेसबुक पर जाते हैं और कोई वीडियो वॉच करते हैं तो शॉर्ट में ओपन हो जा रही है, तो ये प्रॉब्लम आप दो मिनट में सही कर सकते हैं बहुत आसानी से। तो आपको सबसे पहले चले जाना है अपने फेसबुक पर। हम अपना फेसबुक ओपन कर लेते हैं, फिर हम वीडियो वॉच पर क्लिक कर लेते हैं। जैसे आप क्लिक कर लेंगे फिर आप वीडियो पर क्लिक कर लेते हैं तो ये शॉर्ट में ओपन हो जा रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे हम वीडियो पर क्लिक कर लेते हैं तो ये शॉर्ट में ओपन हो जा रही है। तो यहाँ से आपको बैक आ जाना है। जैसे आप बैक आ जाएंगे फिर आपको चले जाना है अपने प्ले स्टोर पर। हम अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है फेसबुक। तो जैसे आप फेसबुक सर्च कर लेंगे तो आपका फेसबुक अपडेट मांग रहा होगा, तो सबसे पहले अपडेट कर लेना है। हम यहाँ पर अपडेट कर लेते हैं। फिर यहाँ से आपको बैक आ जाना है। जैसे आप बैक आ जाएंगे फिर आपको अपना फेसबुक ओपन कर लेना। फिर आपको सबसे ऊपर आपकी प्रोफाइल आ जाएगी या थ्री डॉट का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप इस पर क्लिक कर लेना। जैसे आप क्लिक कर लेंगे फिर आपको सबसे नीचे चले जाना है। जैसे आप सबसे नीचे चले जाएंगे सेटिंग प्राइवेसी का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप इस पर क्लिक कर लेना। जैसे आप क्लिक कर लेंगे सेटिंग का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको सेटिंग पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक कर लेंगे फिर आपको सबसे नीचे चले जाना है। जैसे आप सबसे नीचे चले जाएंगे टैब बार का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको टैब बार पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप क्लिक कर लेंगे फिर आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। कस्टमाइज the बार का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको कस्टमाइज the बार पर क्लिक कर लेना है। फिर आपको सबसे नीचे वीडियो का ऑप्शन दिख जाएगा। वीडियो के सामने ऑटो का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको ऑटो पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर आपको पिन का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको पिन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप पिन पर क्लिक कर लेंगे तो ये पिन हो जाएगा। फिर यहाँ से आपको बैक आ जाना है। जैसे आप बैक आ जाएंगे फिर आपको अपने फेसबुक पर क्लिक किए रहना है। तो जैसे आप क्लिक किए रहेंगे ऐप इन्फो का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको ऐप इन्फो पर क्लिक कर लेना है। फिर यहाँ पर आपको फोर स्टॉप कर देना है।
फिर आपको स्टोरेज पर क्लिक कर लेना। जैसे आप क्लिक कर लेंगे क्लियर कैच का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आपको क्लियर कैच पर क्लिक कर लेना है। क्लियर डाटा का ऑप्शन दिख जाएगा। अगर आपको अपने फेसबुक का पासवर्ड पता हो तो क्लियर डाटा कर लेना। अगर आपको पासवर्ड नहीं पता है फेसबुक का तो क्लियर डाटा मत करना। फिर यहाँ से आपको बैक आ जाना है, परमिशन पर क्लिक कर लेना है। जितने सारे हैं सबको आपको अलाउ कर लेना है। जैसे आप अलाउ कर लेंगे फिर आप अपना फेसबुक ओपन करेंगे, वीडियो वॉच पर क्लिक कर देंगे तो ये प्रॉब्लम आपकी सही हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आप समझ गए होंगे कि आपको कैसे करना है। अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो हमें आप कमेंट करके बता सकते हैं। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।